दिल्ली के बवाना विधानसभा के अंतर्गत आने वाले वार्ड बेगम पुर में बरसात के बाद सड़कों पर जलभराव का नजारा देखने को मिल रहा है। दिल्ली एनसीआर में हुई बरसात ने आम जनजीवन अस्त व्यस्त करके रख दिया है। दिल्ली में बरसात ने एक बार फिर से सिविक एजेंसियों की पोल खोल कर रख दी है। दिल्ली में जगह जगह तमाम सड़कों, गलियों और चौक चौराहों पर जलभराव का नजारा देखने को मिल रहा है। कुछ ऐसा ही हाल दिल्ली के बेगम पुर इलाके में भी देखने को मिल रहा है। बेगम पुर की मुख्य सड़कों का बुरा हाल बना हुआ है। जलभराव के कारण सड़क से गुजर रहे राहगीरों और वाहन चालकों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा। तस्वीरों में आप साफ देख सकते हैं, ये नज़ारा बेगम पुर की मुख्य सड़क का है जो बरवाला गांव की ओर जाता है। बवाना विधानसभा के अंतर्गत बेगम पुर वार्ड के इस क्षेत्र में भले ही स्थानीय निगम पार्षद से लेकर विधायक तक विकास के कई दावे करते हों, लेकिन बरसात के बाद जलभराव की यह तस्वीर देखकर उन सभी दावों की पोल खुल जाती है। साथ ही संबंधित सिविक एजेंसियों पर भी कई सवालिया निशान खड़े हो जाते हैं कि वह बरसात से पूर्व इस तरह की स्थिति पर नियंत्रण पाने के लिए कारगर उपाय क्यों नहीं करती, ताकि आम जनजीवन को दिक्कतों का सामना ना करना पड़े। हालांकि देखने वाली बात होगी कि सड़कों पर जलभराव के बाद प्रशासन इस पर आगे क्या कदम उठाता है, या हर बार की तरह इस बार भी प्रशासन अपनी कुंभकर्णी नींद में रहता है, क्योंकि हर बार बरसात के बाद बेगम पुर की सड़कों का ऐसा ही हाल होता है, लेकिन प्रशासन द्वारा इस पर कोई पुख्ता इंतजाम नहीं किए जाते। दिल्ली से अपने सहयोगी अनुज झा के साथ अजीत कुमार की रिपोर्ट, HAMWATAN TV.